Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं garlic bread. फ्रेंड्स, ये हम बहुत ही सिंपल वे से और इसे हम बिना यीस्ट के बनाएंगे। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, बाउल में मैंने डाल दिया है एक कप मैदा, वन टीस्पून यहाँ पर मैं डाल रही चीनी, यहाँ पे मैंने ब्राउन शुगर लिया, आप वाइट भी ले सकते हो। वन फोर टी स्पून मैंने डाला बेकिंग सोडा, हाफ टी स्पून यहाँ पर मैं डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून यहाँ पर मैंने डाला है मिक्स इटालियन हर्ब्स। फ्रेंड्स, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। फिर मैंने नमक डाला है, नमक आप अपने टेस्ट से भी डाल सकते हो। और फिर इसके अंदर हम डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब दही, और ये जो दही डालेंगे ये थोड़ा खट्टा होना चाहिए। उसके बाद हम डालेंगे one and half spoon oil. यहाँ मैंने ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया, आप नॉर्मल वेजिटेबल का भी ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। पानी हमें आराम आराम से डालना है। फ्रेंड्स, एक बार ये रेसिपी आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट कर कर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगे। और चैनल पे नए हो तो रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ये देखिए, मैं हल्का हल्का पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डोर तैयार कर लेंगे। जैसे कि हम चपाती का डोर लगाते हैं ना, सेम उसी तरह का हमें डोर लगाना है। तो ये देखिए, अभी हमारा आटा यहाँ पर लगकर रेडी है और इसे हम अच्छे से मसलना, हम जितना अच्छे से इसे मसलेंगे ना उतना ये स्मूथ बनकर आएगा। तो ये देखिए, इसी तरह हम हल्का हल्का पानी डालते हुए इसे मसलते रहेंगे। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून ऑयल और ऑयल लगाकर एक बार फिर से इसे हम मसल लेंगे। और मसलने के बाद फ्रेंड्स इसे हमें ढककर रख देना है करीब 45 मिनट्स के लिए रेस्ट होने के लिए। तो इसे मैं यहाँ पर ढककर रख देती हूँ 45 मिनट्स के लिए। जब तक ये रेस्ट होगा तब तक हम बटर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है थ्री टेबल स्पून के करीब बटर और मैंने यहाँ आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली थी, उसको क्रश कर लिया है, वो ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून के करीब इटालियन हर्ब्स। और इटालियन हर्ब्स डालने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से और मिक्स करने के बाद हमारा ये बटर तैयार है। तो इसे मैं अलग रख लेती हूँ। अब हमारा ये आटे को भी 45 मिनट्स हो चुके हैं, तो हम चेक कर लेंगे और इसे एक बार हल्का सा मसल लेंगे। और मसलने के बाद इसकी हम जैसे आटे की पेड़ी बनाते हैं ना, वैसे इसकी गोल पेड़ी बना लेंगे। तो बस इसे मैं हाथ में ले लेती हूँ और लेने के बाद इस तरह हम पेड़ी बना लेंगे। और बनाने के बाद इसे हम काउंटर टॉप पर ले लेते हैं। और काउंटर टॉप पर लेने के बाद फ्रेंड्स इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटे से इसको डस्ट कर लेंगे। और डस्ट करने के बाद जैसे कि हम पराठे वगैरह रोटी वगैरह बन बेलते हैं ना, सेम इसे हमें वैसे ही बेलना है। करीब इसे हम आठ से नौ इंच के आ, सर्कल में बेलेंगे। तो ये देखिए, मैं आठ से नौ इंच के सर्कल में इसे बेल लेती हूँ। और बेलने के बाद फ्रेंड्स इसके ऊपर हम लगाएंगे बटर। ये देखिए, अब हमने ये बेल लिया है।
और बेलने के बाद यहाँ पर हम ले लेंगे बटर, जो हमने बटर बनाकर रखा था वही बटर हमें लेना है। और लेने के बाद इसमें हम अच्छे से वो बटर लगा देंगे और साइड्स को हम थोड़ा सा छोड़ देंगे क्योंकि इसे हमें सील करना, अगर हम बटर लगा देंगे तो सील नहीं होगी। तो ये देखिए मैंने चारों तरफ अच्छे से बटर लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे Mozzarella Cheese. फ्रेंड्स मैंने Mozzarella Cheese की भी रेसिपी डाली हुई है, अगर आपको घर में बनाना है तो आप बना सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो ये देखिए मैं Mozzarella Cheese डाल दी। अब इसके ऊपर हल्का सा हम कॉर्न डालेंगे, स्वीट कॉर्न, ये मेरे फ्रोज़न स्वीट कॉर्न्स है। और इसके ऊपर फिर से हम हल्का सा हर्ब्स डालेंगे और चिली फ्लेक्स डालेंगे। और आप फ्रेंड्स इसके अंदर आप ग्रीन चिलीज़ वगैरह, एलिपेनोज वगैरह भी ऐड कर सकते हो। तो ये हो गया। अब इसके चारों तरफ हमें लगाना है हल्का हल्का पानी ताकि ये हल्के अच्छे से सील हो जाए। तो बस मैं इसके चारों तरफ अच्छे से पानी लगा दूंगी और लगाने के बाद इस तरह इसे फोल्ड कर देंगे और इसे इस तरह प्रेस करते हुए अच्छे से सील कर देंगे ताकि ये खुले ना। फ्रेंड्स एक बार आप मेरे तरीके से बनाकर देखिए, सच मानिए बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अब यहाँ पर मैंने एक केक टिन की प्लेट ले ली है। अगर आपके पास इस तरह की प्लेट नहीं है तो आप नॉर्मल स्टील की प्लेट भी ले सकते हो। इस और हाँ फ्रेंड्स, आप जो भी प्लेट लो उसको ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर ले और ग्रीस करने के बाद जो हमने ब्रेड बनाकर रखी है ना वो इसके ऊपर रख देंगे। और रखने के बाद इसके ऊपर हम कट्स लगाएंगे। करीब हमें एक एक इंच के गैप में कट्स लगाने हैं। तो बस इस तरह हम एक एक इंच के गैप में कट्स लगा देते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। और फ्रेंड्स इसे हमें बेक करना है, तो आज मैं अवन में बेक करूंगी। अवन में बेक करने के लिए मैंने ऑलरेडी 10 मिनट के लिए अवन को प्रीहीट कर लिया है। तो ये देखिए अब हमारा इस तरह कट लग गया और लगाने के बाद इसके ऊपर हमने जो बटर बना कर रखा था वो लगा देंगे। फ्रेंड्स आप इसे गैस पे भी बेक कर सकते हो, सेम प्रोसेस से कढ़ाई में, और 20 से 25 मिनट के लिए वही प्री हीटेड करके कढ़ाई को फिर बेक करना है। मैंने ऑलरेडी ब्रेड की रेसिपी डाली है, वो वो मैंने गैस पे ही बेक की है, तो आप वो रेसिपी भी देखकर इसे बेक कर सकते हो। आज मैं इसे अवन में बेक करूँगी। अब ऊपर से मैंने बटर लगाने के बाद थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो हर्ब्स वगैरह इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया और करने के बाद इसे अब हम बेक कर लेते हैं। अवन मेरा प्री हीटेड है तो इसे मैं अवन की तरफ ले चलती हूँ। तो चलिए चलते हैं अवन के तरफ। अब ये देखिए मैं अवन खोलकर मैंने इसे रख दिया और रखने के बाद इसको मैं वन एटी डिग्री पर या फिर लो टेम्परेचर पर, आपके अवन में कैसा सिस्टम आप देख लें। मेरे यहाँ ये लो टेम्परेचर पर 180 डिग्री होता है। ये देखिए मैंने लो कर दिया और फिर 23 मिनट के लिए इसे बेक होने के लिए रख दिया है। तो बस 23 मिनट के बाद मैं चेक कर लूँगी। आप फ्रेंड्स 20 मिनट के बाद ही आ, करें और एक बार चेक करें, ना हो तो फिर से बेक करें। पर मेरी ये देखिए 23 मिनट में बहुत ही आराम से अच्छी बेक हो चुकी है, क्योंकि हर जो ओवन होता है ना, उसका टेम्परेचर अलग अलग होता है। तो आप एक बार बीस मिनट के लिए देखकर चेक कर कर फिर पाँच मिनट के लिए बेक करें। अब इस पर हम हल्का सा बटर लगा देंगे और एक दो मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद इसे हम कट करेंगे। फ्रेंड्स, बटर लगाने से टेस्ट भी अच्छा आएगा और इसमें एक ग्लेज जैसा आ जाएगा। तो ये देखिए मैं कट कर दी अब ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.